Hello students, today we will discuss about a poem A Roadside Stand by Robert Frost. तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की poem a roadside stand. A roadside stand is a lesson giving poem by Robert Frost. Robert Frost के द्वारा एक सीख देने वाली पोएम है। In this poem, the poet describes the miserable condition of the people living out of city. इस पोएम में पोइट उन गाँव में रहने वाले, शहर से बाहर गाँव में रहने वाले लोगों की दयनीय स्थिति के बारे में बताता है। They have set up a roadside stand to earn money. सड़क के किनारे पे वो छोटा मोटा खोखा लगा लेते हैं और उसमें कुछ पैसे कमाने के लिए जो खेतों में होने वाली साग सब्जियां हैं वो बेचा करते हैं। They sell wild berries on the stand. उस स्टैंड पे वो जो अपने खेतों में, जंगलों में होने वाली बेरीज होती हैं वो बेचते हैं। The poet says that no one stop at the roadside stand. Poet कहता है कि शहर की चमचमाती गाड़ियों में आने वाले लोग उन स्टैंड के ऊपर रुकना पसंद नहीं करते, नहीं रुकते। The motor cars pass at a very fast speed. Motor cars उस स्टैंड के पास से बड़ी तेज़ गति से निकलती हैं। They don't ask even the rates of the goods. Road side stand पे जो किसान, जो फार्मर्स अपना सामान बेचते हैं उनका रेट भी नहीं पूछते उन सामानों का। If anyone stops there, अगर कोई रुक भी जाता है वहाँ पे, he spoils the lawn और आस्क फॉर गैस और पेट्रोल। वो उस लान को ख़राब कर देता है अपने व्हीकल के टायर से और उससे गैस के बारे में या पेट्रोल के बारे में ही बात करता है, उसके गुड्स के बारे में, उसके सामान के बारे में कुछ बातें नहीं करता। They also complain that the people have spoiled the beauty of place with artless things. वो इस बात की भी शिकायत करते हैं जो शहर के लोग हैं वो, कि ये गरीब लोग जो अपना सामान सड़क के किनारे भी बेचते हैं उन लोगों ने इस प्राकृतिक दृश्य की सुंदरता को दाग लगा दिया है, प्राकृतिक सुंदरता को कम कर दिया है। Frost thinks that the city people are greedy and selfish. Frost इस बारे में सोचता है कि शहर के लोग स्वार्थी और लालची होते हैं। They don't buy anything from the road side stand. वो इन रोड साइड स्टैंड के किनारे पर रहने वाले लोगों से कोई सामान नहीं खरीदते। They have purchased all the lands. उन शहर के लोगों ने, उन धनी लोगों ने सारी ज़मीनें खरीद ली हैं। The rural people have been pushed near the stores. और उन ग्रामीण लोगों को स्टोर्स के नज़दीक उन्होंने धकेल दिया है। The greedy city people have made them lazy. और उन लोगों को, the greedy city people have made them lazy, उन ग्रामीण लोगों को इन लोगों ने आलसी बना दिया है, काम नहीं है इनके पास। The poet expresses his sympathy for the roadside people. Poet अपनी सहानुभूति, अपनी सिंपैथी उन रोड साइड के, रोड साइड पीपल्स के लिए दर्शाता है। He will feel a great relief. Poet कहता है कि मुझे बहुत आराम महसूस होगा। If the pains of rural people are removed at one stroke, अगर एक बार में उनका दुख दर्द दूर कर दिया जाए तो। The poet hopes for their improvement. Poet उम्मीद करता है कि उनके जीवन में, उन रूरल लोगों के जीवन में कोई सुधार होगा। No one is ready to help the rural people. उन गरीबों की, उन ग्रामीण लोगों की मदद करने के लिए कोई तैयार नहीं है। Who have set up a roadside stand, जिन लोगों ने सड़क के किनारों पर अपने छोटे मोटे खोखे लगा रखे हैं, स्टैंड लगा रखे हैं। तो ये थी पोएम की समरी और अब हम डिस्कस करते हैं इसके एमसीक्यू पर। What is the poet's call to the police traffic passing ahead? इसका मतलब ये है कि वो शहर के लोगों की, लोगों को क्या कहता है। इसका आंसर है C, he condemns this indifferent attitude of the city folk and feels the pain of the rural folk. Poet उन लोगों की आलोचना करता है और उनका जो रवैया है गांव के रूरल के रूरल लोगों के प्रति, उसकी, उसके प्रति वो दुख व्यक्त करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did a stopping car react? Stopping car किस प्रकार रिएक्ट करती है? तो इसका आंसर है A, to point out the wrongly marked N and S directions है। जो कार रुक, कार रुकती है वहाँ पे, वो सिर्फ निशान देखने के लिए रुकती है। अगला क्वेश्चन है, why did the poet the police traffic stop at the roadside stand? इसका आंसर है D, they don't didn't like that place. वो लोग उन जगहों को पसंद भी नहीं करते और उनकी अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करते हैं वो, और वो लालची होते हैं। अगला क्वेश्चन है, who will soothe the rural people? Rural people का शोषण कौन करते हैं? तो इसका आंसर है D, city people will soothe out of their wits. अपनी बुद्धि के सहारे वो उन गांव के लोगों का शोषण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was the childish longing in vain? उनकी ऐसी उम्मीद जो कभी पूरी नहीं होती है वो बेकार क्यों है? तो इसका आंसर है C, because their wish of earning from city folk couldn't be realised और फुलफिल्ड, उनकी इच्छा कभी पूर्ण नहीं हो सकती। Why was roadside stand build up? Roadside stand है वो क्यों बनाया गया? तो इसका आंसर है C, to earn money from polished city traffic. उन शहरी लोगों से कुछ पैसे कमाने के लिए उस किसान ने वो खोखा लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who went and waited in the lines? कौन रुका है और इंतज़ार कर रहा है? तो ये शहर के लोगों को नहीं बताया गया, ये उन गांव के लोगों को बताया गया ताकि वो कार रुकती है उनको देखे। तो इसका आंसर है D, the rural folk went to hear the sound of stopping cars, इससे वो कुछ कमाई कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who made roadside stand and where? Roadside stand पे खोखा किसने बनाया है और कहाँ बनाया है? तो इसका आंसर है D, the poor rural people made in the village, ताकि वो कुछ पैसे अर्न कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who are the pitikin, pitiful kin in the poem? वो गरीब और दया, अ, प्राप्त करने वाले लोग कौन हैं? तो इसका आंसर है the poor, poor rural folk and farmers, गरीब किसान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the poet of a roadside stand? तो इसका आंसर आप स्वयं ढूंढ लें, वैसे इसका आंसर बी है, Robert Frost. Next, what is the open prayer from near the open window? उस खिड़की से जहाँ पे वो रोड साइड स्टैंड लगा हुआ है क्या प्रार्थना की जा रही है? For the sound of coming cars to stop at the road side, road stand to help the owner to earn money from them. इसका आंसर डी है, वो ऐसी कारों की आवाज़ें सुनने के लिए उत्सुक रहते हैं, प्रार्थना करते हैं कि वो रुकेंगे और उनको स-, उनका सामान खरीदेंगे और वो कुछ पैसे अर्न करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does Frost describe in the poem? इस पोएम में फ्रॉस्ट क्या बताना चाहता है? तो इस पोएम में कवि poet the feelings of the owner of a roadside stand, उस खोखे वाले किसान की भावनाएं बताना चाहता है। नेक्स्ट है, फ्रॉस्ट पोएम डील विद, किससे संबंध रखती है फ्रॉस्ट की ये पोएम? इसका आंसर ए है, human tragedies, fears and their solutions. मनुष्य के दुख, उनके डर और उनके अन-, उनके जो ये सारे दुख दर्द है उनका समाधान इस पोएम में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is being sold on a roadside stand? सड़क के किनारे पे क्या बेचा जा रहा है? तो इसका आंसर है D, wild berries, golden squash and some other similar products that are produced, produced in their farms. उनके खेत में पैदा होने वाले सामान। नेक्स्ट है who are the greedy doers. वो कौन लालची लोग हैं जो अच्छा करने के बहाने शोषण करते हैं? तो इसका आंसर है D, the polished city folk. उन चमचमाती शहरों में रहने वाले वो लोग जो शोषण करते हैं उन रूरल फोक पीपल्स का। नेक्स्ट है why are the city people called beasts of prey. उनको लालची और शिकारी क्यों कहा गया है? इसका आंसर है A, because of their selfishness and tendency to dupe others for it. उनकी चतुरता की वजह से, उनकी स्वार्थपन की वजह से जो उनका शोषण कर लेते हैं, इसलिए उनको ऐसा कहा गया है। नेक्स्ट है why is the word pathetic used for roadside stand. ये पैथेटिक वर्ड उनके लिए क्यों यूज किया गया है? इसका आंसर है D, for poor condition of the owner of the stand. उनकी गरीबी की वजह से इस शब्द का प्रयोग उन रोड साइड स्टैंड वालों के लिए किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है what news is the poem a roadside stand is making round in the village. किस प्रकार की न्यूज़ गांव में घुमाई जाती है? इसका आंसर है B, villagers will be given homes near theatres and shopping malls. गांव वालों को ये सपने दिखाए जाते हैं, झूठे वादे किए जाते हैं कि उनको घर दिए जाएंगे थिएटर के नज़दीक और शॉपिंग मॉल्स के नज़दीक। इस प्रकार ये पोएम पूर्ण होती है। उम्मीद है आप उसको एक बार और देखेंगे ताकि आपके सभी ये याद हो जाएं। Thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब करें।